Student Pedia इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ranchi women's college BA BSc BCom selection list कब आएगी और आप लोगों को पता होगा SELECTION LIST यहाँ पर जो है अभी नहीं आने वाली इस मंथ में, क्योंकि थर्टी फर्स्ट अगस्त तक जो है आपकी एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हो रही है और काफ़ी लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया होगा वुमेंस कॉलेज में। तो बतला दूं आप बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, चांसेस ऑफ एडमिशन आपके रहेंगे। अदर यूनिवर्सिटी या कॉलेज की जो है आपने अप्लाई करी है, चांसेस कम है वहाँ, तो आपको बोल रहा हूँ अभी भी सेफ जोन में आप रह सकते हैं। थर्टी फर्स्ट अगस्त तक जो है ranchi यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड जितने भी कॉलेज है उसकी एप्लीकेशन फॉर्म आपको देखने को मिल गई है, वहां पर अप्लाई कर लीजिए और वुमेंस कॉलेज एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। यहाँ पर बात करें कब आएगी SELECTION LIST, तो सबसे पहले आप जान लीजिए यहाँ पर जो है डेट जो है B A B S C B com का अभी खत्म नहीं हुआ है, चांसलर पोर्टल से एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है बतला दूँ एक हफ्ता लगभग आपका लगता है, एक वीक आपका लगता है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म जो है को अच्छे से एनालिसिस करके लिस्ट बनाने में। तो यहाँ पर जो है एक हफ्ते तक तो वो आपके नहीं आएंगे लिस्ट, उसके बाद चांसेस है। तो यहाँ पर जो है आप उम्मीद कर सकते हैं टेंथ ऑफ सितंबर तक जो है यहाँ पर आपके जो है SELECTION LIST आ जाएंगी। अब SELECTION LIST कहाँ से चेक करेंगे, तो कॉलेज के वेबसाइट से आपको देखने को मिल जाएगा SELECTION LIST। उसके बाद जो है आपको वहाँ पर मेल भी दे दी जाती है। लास्ट ईयर की जो है आप एडमिशन प्रोसेस भी देख सकते हैं, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। कुछ डॉक्यूमेंट आपको देने होते हैं, डॉक्यूमेंट देने के बाद आपका यहाँ पर जो है प्रोविजनल एडमिशन हो जाता है। प्रोविजनल एडमिशन के बाद वेरिफिकेशन के लिए जाना होता है, वेरिफिकेशन होने के बाद जो है आपका यहाँ पर एडमिशन कन्फर्म हो जाता है। याद रखिए पेमेंट भी आपको ऑनलाइन यहाँ पर करनी होगी। और जो है टेंथ सितंबर तक जो है SELECTION LIST आ जाएगी, टेंथ ऑफ सितंबर तक जो है यहाँ पर आ गई मान लेते हैं लिस्ट। उसके बाद क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर जो है आपको बतला दूं मल्टीपल लिस्ट आती है। मैंने कई बार देखा यहाँ पर फोर्थ लिस्ट फिफ्थ लिस्ट तक आते हुए, और यहाँ पर थर्ड लिस्ट तक तो कंफर्म, यहाँ पर थर्ड लिस्ट तक जो है सारे कोर्सेज किए आएंगे। थर्ड लिस्ट तक जो है यहाँ पर काफ़ी लोगों का एडमिशन होता है। होता क्या है, फर्स्ट SELECTION LIST आएंगी, उसमें काफ़ी लोगों ने ऑलरेडी कहीं और एडमिशन ले लिया होता है, तो ऐसे में सीट हो जाती है वैकेंट। अब वैकेंट हो गई सीट तो उसको जो है फुलफिल करने के लिए सेकंड लिस्ट आएंगी। सेकंड लिस्ट में भी काफ़ी लोगों का नाम होगा जिन्होंने ऑलरेडी कहीं और एडमिशन ले लिया है, तो जो है उस पर आएंगी थर्ड लिस्ट। और थर्ड लिस्ट में भी सेम केस रहा तो और मल्टीपल लिस्ट आती रहती हैं। तो एडमिशन ओवरऑल आपका एक मंथ लग जाता है। तो क्लासेस आपके स्टार्ट होंगे वो होंगे अक्टूबर से, और जो है अक्टूबर से ही जाकर सब कुछ आपका सही से चलेगा, क्लासेस वगैरह जितने भी कुछ होंगे। और वो जो है आपका बता दूँ टाइम जो आपका यहाँ पर होगा एग्जामिनेशन वगैरह का वो बिल्कुल प्रॉपर होने वाला है, ज़्यादा लेट नहीं चलती, क्योंकि ranchi यूनिवर्सिटी से कहीं ना कहीं यहाँ पर एफिलेटेड है, तो आपको देखने को मिलेगा एग्जाम वगैरह टाइम पे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। जो काफ़ी कंसर्न होते हैं स्टूडेंट की यहाँ पर लेट ना हो सेशन, तो लेट आपका नहीं होगा, सब कुछ आपको टाइम पे ही देखने को मिलेगा। और जो है एक अच्छा आपको इन्वायरमेंट देखने को मिल जाता है। एजुकेशन क्वालिटी आप जो है कैसे करंट की वो अपने सीनियर से पता कर सकते हैं। मैं कहूँगा एक एवरेज एजुकेशन क्वालिटी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, और जो है डिपार्टमेंट वाइज ये डिफर करता है। होप आपको समझ में आ गया हो। कुछ पूछना हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आंसर करने की। Thanks for watching, best of luck.